नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP ANM 9212 भर्ती अपडेट को लेकर के। इसमें provisional कि जितने भी हमारे एएनएम बहनें हैं, आप सभी वीडियो को जब तक आपके provisional के बारे में बताएंगे उसमें उसको आप ज़रूर पूरा देख लीजिएगा। और साथ ही साथ यहाँ पर चाहे provisional के हो या फिर जिनका provisional नहीं लगा, जिनका सब ठीक है, Joining कब तक हो सकती है और इसी के बाद विद हेल्ड waiting list और 380 सीटों पर आपको महत्वपूर्ण यहाँ पर कुछ बातें या कुछ अपडेट देने वाले हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर provisional में बता दें कि सबसे ज़्यादा जो समस्या आ रही है कास्ट सर्टिफिकेट वाली, और उसमें भी जो दिक्कतें आ रही हैं, जैसे किसी की शादी हो गई किसी बहन की, उनका ज़िला तहसील दूसरा है, उनके पिता का ज़िला या तहसील दूसरा है, तो उस स्थिति में बहुत दिक्कतें आ रही हैं। जिनका तहसील एक है या फिर ज़िला एक है उनका तो बन जा रहा है मायके पक्ष की रिपोर्ट पर या फिर मायके पक्ष से भी बन जा रहा है। कुछ लोगों ने ऑनलाइन भी बनवा लिया है, कुछ लोगों ने ऑफलाइन भी बनवा लिया है। और अभी अगर आगे जब दोबारा provisional वेरिफिकेशन के लिए बुलाएंगे, अगर वहाँ पर मांगते भी हैं कास्ट सर्टिफिकेट तो आपसे नया वाला मांगेंगे, क्योंकि पुराना तो आप बैक डेट का बनवा कर तो दे नहीं पाएंगे। तो उसमें कोशिश करिए आप जैसे भी हो पाए संभव हो आप नया बनवा लीजिए। इसके बाद एक और यहाँ पर आप सभी के लिए अति आवश्यक सूचना ये कि अभी हमारे थोड़ी देर पहले हमारे पास एक भैया का फ़ोन आया था, तो उन्होंने कहा कि उनके पास जो है पुराना कोई भी पिता पक्ष का जाति प्रमाण पत्र नहीं था। तो उन्होंने क्या किया था कि अपने जो है पुराने, चूँकि पुराना बना तो है, आप लोगों ने भी कभी न कभी बनवाया ज़रूर होगा लेकिन आपके पास होगा नहीं, यही दिक्कत होगी। तो उसमें ये करना है, जिनका कभी पुराना कभी बना था लेकिन वो रिकॉर्ड में आप गए तहसीलदार तहसील में गए, तहसीलदार महोदय से आपने निवेदन किया, लेखपाल से या कानूनगो से, वहाँ पर आपके पुराने जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट नहीं निकल पाया। तो उसमें क्या किया फिर आपने एक खोने की, मतलब हमारा जो पुराना कास्ट सर्टिफिकेट है वो खो चुका है, उसकी एक आप रिपोर्ट लिखवा सकते हैं थाने में, एक आप उसकी एफआईआर करके, तो उसमें आपको एक कागज़ मिल जाएगा, एक आपको रिसिप्ट मिल जाएगा। उससे ये फ़ायदा होगा कि आपके पास पिता पक्ष का जाति प्रमाण पत्र था लेकिन वर्तमान में आपके पास अवेलेबल नहीं है क्योंकि वो खो चुका है, आपने ढूंढा लेकिन आपको मिला नहीं, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप उसको लगा नहीं पाए, आपने आपके पास जो भी था आपने वो लगाया, फिर नया बनवा करके जो था वो भी लगाया आपने, एफिडेविट भी आपने साथ में दिया होगा कि हमारे हमारे जो जाति है सेम है, जैसा कि हमने आप सभी को रिकमेंड भी किया था कि आप लोग एफिडेविट ज़रूर बनवा लीजिएगा। तो एक यहाँ पर काम आप सभी ज़रूर कर सकते हैं और ये बहुत आसान प्रोसीजर है। कोई भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह अगर खो जाए किसी का तो उसमें सबसे पहला काम यही करना होता है कि थाने में जा कर के हम एक एफआईआर उसकी लिखवा दें कि सर हमारा डॉक्यूमेंट, एक एप्लीकेशन दे लेंगे आप थानाध्यक्ष महोदय को कि सर हमारा डॉक्यूमेंट इस प्रकार से खो गया है, तो वहाँ पर एक रिपोर्ट आपकी लिख ली जाती है और उसकी एक रिसीविंग, एक रिसिप्ट आपको मिल जाती है। तो वो आपके लिए बहुत काम का हो सकता है। जितने भी provisional की एएनएम बहनें हैं, इसमें देखिए ईडब्ल्यूएस को भी लेकर के, चूँकि ईडब्ल्यूएस में कोई पुराना डॉक्यूमेंट वाली बात तो है नहीं, बस आपका वैलिड होना चाहिए और 2021-22 का जो वर्ष है उसी के लिए आपका बना होना चाहिए। और 2021 में 31 मार्च के बाद यानी 1 अप्रैल 2021 के बाद कभी भी बना हो और 5 जनवरी 2022 के पहले का बना हो, सत्र जो है 2021-22 के लिए बना हो, वित्तीय वर्ष 2020-21 देखा जाएगा, हमेशा एक वर्ष पूर्व का वित्तीय वर्ष देखा जाएगा। अगर उसमें कोई भी गलती हो तो आप दूसरा बनवा लीजिए ई डब्ल्यू एस, पुराने वाले में करेक्शन हो पाए या ना हो पाए आप एफिडेविट तो लिखवा ही लेंगे, लेकिन आप नया भी बनवा करके रख लीजिए। और इसमें विवाहित बहनें हैं तो पिता पक्ष पति पक्ष का, और अविवाहित बहनें हैं तो पिता पक्ष का। केवल कास्ट सर्टिफिकेट वाले मामले में दिक्कत होती है कि पिता पक्ष का ही मांगा जाता है। तो जितनी भी प्रोविजनल की बहनें हैं आप कोशिश करिए कि किसी का भी कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए, आप सबकी Joining हो, आप सभी जो है चयनित हैं और आप सबकी जो है फाइनल Joining हो। जो दोबारा वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाए तो किसी को भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगर आप में से किसी को भी अगर एक को भी दिक्कत होगी तो समझ लीजिए हम सभी की मेहनत बेकार हो गई, सारी मेहनत हमारा सारा बताना सब बेकार हो जाएगा। बस आपका डॉक्यूमेंट सब सही हो और जो भी हम आपको चीज़ें रिकमेंड कर रहे हैं, बता रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, सजेशन कर रहे हैं आपको, इसके अलावा आप अपने स्तर से भी देख लीजिए, अपने स्तर से भी कि उसमें क्या हो सकता है। हो सकता है कुछ चीज़ें आप हमसे ज़्यादा अच्छे से समझ पाते हो, कोई हो सकता है कुछ चीज़ें हम ना बता पा रहे हो सही से, तो आप कमेंट करके बताएं ताकि हम उसको अन्य बहनों को बता सकें। जैसे आज एक भैया ने बताया कि आप इस प्रकार से चीज़ें बता सकते हैं कि अगर किसी के पुराने डॉक्यूमेंट्स थे लेकिन है नहीं, खो गए हैं, तो आप उस कास्ट सर्टिफिकेट के लिए, पिता पक्ष के कास्ट सर्टिफिकेट के लिए एक एफआईआर जो है थाने से रिपोर्ट लगवा करके उसकी रिसीविंग आप रख लीजिए, ताकि जब दोबारा आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाए तो अगर आपसे बोलें कि पुराना कहाँ है, पुराना दिखाइए, तो आप वो दिखा सकेंगे, देखिए सर हमारे पास पुराना था लेकिन अब नहीं है, खो गया है। ठीक है, आप सभी ने यहाँ तक अगर चीज़ें पूरी अगर सुन ली होंगी तो उम्मीद करता हूँ कि काफ़ी ज़्यादा सवाल आपके जो भी आपके मन में डाउट होंगे थोड़ा सा आपको ज़रूर यहाँ पर समाधान मिला होगा। बाकी कुछ और भी चीज़ें इसमें हो सकती हैं, जैसे किसी और अन्य डॉक्यूमेंट्स में नाम वगैरह की छोटी मोटी त्रुटि, ध्यान दीजिएगा कोई भी छोटी भी त्रुटि लगे आपको, स्पेलिंग की भी मिस्टेक लगे, आप प्लीज़ एक एफिडेविट तब बनवा लीजिएगा जब नोटिस आ जाए, ताकि पता चले हमें किसको समकक्ष करके बनवाना है। ठीक है, सभी के लिए, चाहे ई डब्ल्यू एस की ए एन एम बहनें हो या फिर जनरल की ए एन एम बहनें हो, कुछ नाम वगैरह में कहीं पर कोई भी छोटी त्रुटि आपको लगे, या फिर जिनका सिलेक्शन जो आरक्षित वर्ग की ए एन एम बहन है लेकिन सिलेक्शन अनरिजर्व में हुआ है और उनको जो है प्रोविजनल भी मिल गया है, मतलब किसी डॉक्यूमेंट्स में कहीं पर नाम वगैरह में कोई छोटी मोटी गलती है, तो उसके लिए आप एफिडेविट आप ज़रूर आपको बनवाना है। चाहे आपके कास्ट सर्टिफिकेट में हो सकता है कि आपको उस त्रुटि की वजह से आपको मिला हो प्रोविजनल, क्योंकि सबका तो कास्ट है नहीं जनरल में, और जिन जिन आरक्षित बहनों का जनरल में सिलेक्शन हो गया है या फिर जो ई डब्ल्यू एस की ए एन एम बहनें हैं, कास्ट सर्टिफिकेट तो सिर्फ उनका देखा जाएगा जो अपने कैटेगरी में सेलेक्ट होंगे, O B C S C S T. तो हो सकता है कि आपका कास्ट सर्टिफिकेट सही हो और हो सकता है कि आपके नाम वगैरह में कहीं कुछ त्रुटि हो, तो प्लीज़ आप सभी ये ज़रूर देख लीजिएगा, किसी भी ए एन एम बहन का दिक्कत नहीं होना चाहिए, आप सभी की Joining होनी चाहिए। चलिए इसके बाद हम लोग बात करेंगे यहाँ पर कि सबकी Joining यहाँ पर कब तक हो सकती है।
देखिए, अभी तक जो आयोग से कोई भी ऐसी जानकारी, कंफर्म जानकारी नहीं मिल पा रही है कि आप सबकी ज्वाइनिंग कब तक कराएंगे, और अभी तक यहाँ, यहाँ तक ये भी पता नहीं चल पाया कंफर्म। हालांकि आज तो छुट्टी है, आज एक परीक्षा चल हुई है, हो चुकी परीक्षा है फॉरेस्ट गार्ड वाली परीक्षा हो चुकी है, और उम्मीद करते हैं कि कल से ज़रूर जो है कोई ना कोई हम आपको अच्छी खबर देंगे या अच्छी खबर मिलेगी तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। पूरी कोशिश रहेगी कि आप सबकी ज्वाइनिंग कब से स्टार्ट हो सकती है। अभी हम लोग केवल उम्मीद कर सकते हैं कि दो चार दिन, पाँच दिन, हफ्ता भर में आपकी जो प्रक्रिया है शुरू हो जाए। जितना डिले होगा तो आप लोग भी परेशान होंगे कि हमारे ज्वाइनिंग में आगे कोई दिक्कत ना हो, ज्वाइनिंग हम सभी की एक साथ जल्द से जल्द हो जाए यहाँ पर। और उसी को लेकर के हमारे कुछ ए एन एम बहनों ने यहाँ पर ये प्रयास किया है कि हम लोग जो है ज्वाइनिंग को लेकर के आयोग से मांग करेंगे, आयोग के माननीय अधिकारियों से मांग करेंगे कि हमारी ज्वाइनिंग कराई जाए जल्द से जल्द। और हमारे पास कुछ ए एन एम बहनों ने ये व्हाट्सएप पे उन्होंने भेजा भी है बैनर बना करके, तो आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। कोशिश हमेशा करना चाहिए, जब भी चीज़ें हो हम भी कोशिश करेंगे, लेकिन आप सभी कोशिश करेंगे तभी चीज़ें संभव होंगी। तो यहाँ पर देखिए, 9212 ए एन एम भर्ती में नियुक्ति पत्र जारी नहीं किए जाने के विरोध में विशाल धरना प्रदर्शन 26 अगस्त 2022 को लखनऊ में गोमती नगर में पिकअप भवन एक है और उस पिकअप भवन में थर्ड फ्लोर पे यूपी ट्रिपल एस सी का ऑफिस भवन है, तो वहाँ पे जा कर के ये धरना देना है हमें और अपने जो है निवेदन हम लोग वहाँ पे रखेंगे। मैं भी को-, पूरी कोशिश करूँगा कि आपका मुद्दा खूब हाईलाइट हो, ताकि इसके पहले ही कोई ना कोई अच्छी खबर मिल जाए। जैसे पिछली बार आप देखेंगे 5 अगस्त को धरना देना था, लेकिन उसके पहले ही हमने आपको बता दिया था कि 5 या 6 में आपका रिजल्ट आ जाएगा और आप सभी को परेशान नहीं होना पड़ा, आपका रिजल्ट आ गया था। इसी तरह से इस बार भी कोशिश करेंगे कि इस बार भी आपका जो नियुक्ति पत्र को लेकर के कोई अच्छी जानकारी मिल जाए, कोई कन्फर्म डेट पता चल जाए, ताकि आप सभी बहनें परेशान ना हो। बाकी अग-, अगर कुछ नहीं हो पाया तो अगर ऐसा हो ना, अगर ऐसा हुआ तो फिर हम लोग जो है 26 तारीख को धरना निवेदन करेंगे, आयोग के अधिकारियों से मांग करेंगे कि सर हम लोगों का नियुक्ति पत्र जारी किए जाए। इसके बाद देखिए जितने भी हमारे ए एन एम बहनें हैं waiting list वाली, जो विद हेल्ड वाला भी देखिए आप सबका जो प्रोविजनल के साथ में ही जो चीज़ें होंगी, और थोड़ा सा इसके लिए भी हम लोग लगातार कोशिश कुछ ना कुछ करते रहेंगे, आयोग में जाकर के बात करते रहेंगे, तभी थोड़ा सा यहाँ अच्छा रहेगा। हमें बिल्कुल भी ये मान करके नहीं बैठना है कि हमारा हो जाएगा, हमें तब तक कोशिश करनी है, लास्ट तक कोशिश करनी है कि आप सभी का भी ज्वाइनिंग हो, जितने भी 20 हमारे ए एन एम बहने हैं विद हेल्ड में, आप सभी का भी ज्वाइनिंग हो जाए। इसके बाद देखिए waiting list और जो 380 सीटें, 380 सीटें ऐसी सीटें हैं कि इनके लिए प्रोविज़न है। हम तो माननीय मुख्यमंत्री जी से यही निवेदन करेंगे कि सर 380 सीटें खाली छोड़ने का क्या मतलब है। सर इन सीटों को अगर आप समायोजित कर देते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे 380 ए एन एम बहनों के घर में, परिवार में, जीवन में खुशी आ जाएंगी। तो सर इन 380 सीटों को ज़रूर जोड़ करके एक लिस्ट फिर से जारी की जाए। साथ ही साथ कुछ भी अगर सीटें खाली बचती हैं ज्वाइनिंग के बाद, हर कैटेगरी में कुछ ना कुछ सीटें खाली बचेंगी, जिनका कुछ नंबर, कुछ पॉइंट्स, एक डेढ़ दो नंबर से जिनका सिलेक्शन रह गया है, उन ए एन एम बहनों को भी यहाँ पर अगर waiting list जारी होती तो उनको भी नियुक्ति मिल जाएगी, नौकरी मिल जाएगी। तो waiting list का प्रावधान जरूर होना चाहिए, भले ही आयोग यूपी ट्रिपल एस सी आयोग की तरफ से खाली पदों पर waiting list पहले जारी न की गई हो, लेकिन यहाँ पर सभी हमारे ए एन एम बहनें सभी महिलाएं हैं और वर्तमान सरकार योगी जी से हमें पूरी उम्मीद है कि महिला सशक्तिकरण के लिए उनका हमेशा फोकस रहता है और महिलाओं जितनी भी हमारे एएनएम बहन हैं वही तो सशक्त होंगी। जो खाली सीटें बची जिन पर उनका हक होगा, जितने भी खाली सीटें बची उन खाली सीटों पर एक प्रतीक्षा सूची, एक waiting list, एक सेकंड लिस्ट जरूर जारी की जाए। साथ ही साथ 380 पदों का भी समायोजन जरूर होना चाहिए। कल हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम कुछ भी आयोग के माननीय अधिकारियों के माध्यम से या फिर जहां से भी कुछ भी जानकारी प्राप्त होगी, हम आप सभी को कुछ न कुछ कन्फर्म अपडेट बताने का प्रयास करेंगे या फिर जितने भी आपके जो भी मुद्दे हैं उन, उनको लेकर के हम बताएंगे आपको कल।